हेलो दोस्तों, एक बार फिर से मैं हाजिर हूँ एक अप्रैल 2022 के daily pib analysis के साथ। तो दो अप्रैल की पीआईबी की जो वीडियो है नौ बजे शाम को अपलोड हो जाएगी। तीन अप्रैल यानी आज के दिन तो संडे, संडे की पीआईबी आती नहीं, तो कल मॉर्निंग में आपको मंडे की पीआईबी मिलेगी, इंक्लूडिंग पेंडिंग वीडियोस टू। ठीक है, तो वो भी मैं कंप्लीट करूंगा, खास करके पीआईबी पर अपना फोकस रहेगा। चलिए आज का पहला आर्टिकल देखते हैं, राष्ट्रीय गोकुल मिशन से रिलेटेड है। इसमें बताया गया है अगले पाँच वर्षों के लिए राष्ट्रीय गोकुल मिशन यानी दो हज़ार इक्कीस से छब्बीस तक की क्या टारगेट्स रखे गए हैं, तो ये पढ़ लेते हैं। ये सात टारगेट्स हैं जिनको रखा गया है राष्ट्रीय गोकुल मिशन के तहत। आप चाहें तो स्क्रीन को रोक सकते हैं, यहाँ से भी पढ़ सकते हैं, वरना यहाँ पे देख ही लेते हैं। तो रिवाइज और री अलाइंड स्कीम है राष्ट्रीय गोकुल मिशन दो हज़ार इक्कीस से छब्बीस तक के लिए, यानी अगले पाँच वर्षों के लिए। राष्ट्रीय गोकुल मिशन ने राष्ट्रीय गोकुल मिशन को लॉन्च किया गया था हमारे एग्रीकल्चर मिनिस्टर राधा मोहन सिंह के द्वारा दो हज़ार चौदह में लॉन्च किया गया था। तब से ये चलती रही, इंडिजिनस ब्रीड पे फोकस किया गया, गोकुल ग्राम स्थापित करने की बात की गई, इक्कीस गोकुल ग्राम मेरे ख्याल से स्थापित करने थे, कुछ हुआ कुछ काम नहीं हुआ, लेकिन दो हज़ार इक्कीस से छब्बीस तक के लिए पाँच वर्षों के लिए और बढ़ा दी गई है। तो पाँच वर्षों के लिए कुछ टारगेट रखे गए हैं। एक सौ पैंसठ मिलियन एनिमल्स, इनको नेशन वाइड आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन के तहत कवर किया जाएगा। आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन किया जाएगा साढ़े सोलह करोड़ जानवरों का। फोर्टी थाउजेंड मल्टीपर्पज मैत्री जो है स्थापित की जाएगी। मैत्री का फुल फॉर्म नाबार्ड वालों को जरूर पता होना चाहिए। मैत्री मतलब multipurpose artificial insemination technicians for rural India. Forty seven hundred high genetic merit bulls जो है प्रोड्यूस किए जाएंगे प्रोगेंसी टेस्ट और पेडिग्री सिलेक्शन के द्वारा। एक लाख पंद्रह हजार जो प्रेगनेंसीज हैं उनको आईवीएफ टेक्नोलॉजीज के द्वारा किया जाएगा, जिसमें से इक्यावन लाख प्रेगनेंसीज को क्या सेक्स सॉर्टेड सीमेन की मदद से प्रोड्यूस किया जाए। सेक्स सॉर्टेड सीमेन मतलब कि हमें जो है फीमेल वर्जन ही चाहिए, ये जो आपके एनिमल्स हैं यानी काऊ ही चाहिए हमें, बुल नहीं चाहिए। सेक्स सॉर्टेड सीमेंट टेक्नोलॉजी इसलिए डेवलप की गई है ताकि मिल्क प्रोडक्शन बढ़ावा बढ़ावा दिया जा सके उसको। देखा जाए तो पिछले पाँच वर्षों में राष्ट्रीय गोकुल मिशन के तहत सभी राज्यों को तेईस सौ सोलह पॉइंट वन फाइव करोड़ यानी दो हज़ार तीन सौ सोलह दशमलव एक पाँच करोड़ दिया जा चुका है। कर्नाटक को कितना दिया गया ये हमसे मतलब नहीं। मिल्क प्रोडक्शन और मिल्क प्रोडक्टिविटी या फिर बोवाइंस की प्रोडक्टिविटी को बढ़ाने के लिए राष्ट्रीय गोकुल मिशन लॉन्च किया था। आठ करोड़ फार्मर्स जो है बेनिफिट हो रहे हैं। इसके तहत एक सब कंपोनेंट है जिसका नाम है N A I P, nation wide artificial insemination programme. इसमें आर्टिफिशियल तरीके से इंसेमिनेशन किया जाता है। वन पॉइंट नाइन टू करोड़ फार्मर्स को फायदा मिला है इसके तहत। और ये जो इन्फॉर्मेशन है वो I N A P H portal पर अवेलेबल भी है, यानी information network for animal productivity and health. यहाँ पर जाकर आप वन पॉइंट नाइन टू करोड़ फार्मर्स से डिस्कस कर सकते हैं। हालांकि सबसे तो नहीं कर पाएंगे, वो आपको बताएंगे कि जो आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन हुआ है उसका फ़ायदा कितना हुआ है। राष्ट्रीय गोकुल मिशन बोवाइन ब्रीडिंग और बोवाइन प्रोडक्टिविटी के लिए लॉन्च किया गया है। ये दो कंपोनेंट हैं, बोवाइन ब्रीडिंग और बोवाइन प्रोडक्टिविटी राष्ट्रीय गोकुल मिशन के तहत। इसमें आपको क्या साइंटिफिक मैनर में इंडिजिनस ब्रीड के डेवलपमेंट और कंजर्वेशन पर फोकस किया जाता है। राष्ट्रीय गोकुल मिशन के तहत 21 गोकुल ग्राम स्थापित किए जाने थे। इसमें दो अवार्ड दिए जाते हैं, गोपाल रत्न अवार्ड जो कि फार्मर्स को दिया जाता है और कामधेनु अवार्ड जो कि इंस्टीट्यूशंस, ट्रस्ट, एनजीओ को दिया जाता है। गोकुल ग्राम जो बनने हैं 21, वहां पर 40% नॉन डिस्क्रिप्ट ब्रीड होंगे। देखिए जो हमारा गोकुल ग्राम है वहां पर डेवलप किए जाएंगे इंडिजिनस ब्रीड, जिसमें हमारे 40% नॉन डिस्क्रिप्ट होंगे जो कि ए टू मिल्क ही प्रोड्यूस करते होंगे, क्योंकि ऐसा प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने अपनी मेरे ख्याल से लाल किला की जो भाषण थे उसमें बोला था कि हमारे यहाँ की जो गायें होती हैं वो ए टू मिल्क जनरेट करती है, जो कि बहुत हेल्पफुल होता है। तो नॉन डिस्क्रिप्ट मतलब जिसमें डिस्क्रिमिनेशन नहीं है कि हाँ भैया ये तो मतलब इंडिजिनस ही है पूरी तरह से, इसमें कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं है। तो जितनी भी आप इंडिजिनस ब्रीड डेवलप कर रहे हो उसमें 40% तो क्लियर जो है कट कि आपकी ए टू मिल्क वाली यानी नॉन डिस्क्रिप्ट ही होनी चाहिए। नेक्स्ट आर्टिकल है बोट्स डीप सी फिशिंग के लिए प्रोवाइड की जा रही हैं, देखते हैं क्या है। Department of fisheries, ministry of fisheries, government of India ने अपनी फ्लैगशिप स्कीम प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना के तहत highest ever estimated investment announce किया है 20,050 करोड़ का फिशरीज सेक्टर में अगले 5 वर्षों के लिए, 2020-21 से 25-26 के लिए। इसके तहत support for acquisition of deep sea fishing vessels for traditional farmers launch किया गया है ताकि डीप सी डीप सी फिशिंग को बढ़ावा दिया जा सके। ये अभी जो support for acquisition of deep sea fishing vessels है ये आंध्र प्रदेश या फिर जो कोस्टल एरियाज हैं वहां पर लॉन्च किया गया है। आंध्र प्रदेश को 9,484 लाख रुपए दिए गए हैं, 9,484 लाख यानी चौरानवे पॉइंट एट फोर करोड़ के आसपास दिया गया है आंध्र प्रदेश को, ताकि आप एक्विजिशन कर सकें डीप सी फिशिंग वेसल्स का। तो इसके तहत 273 deep sea fishing vessels purchase किए जाएंगे आंध्र प्रदेश द्वारा। प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना क्या है, 10 सितंबर 2020 को लॉन्च की गई आत्मनिर्भर भारत पैकेज के तहत। क्लस्टर बेस्ड एरिया अप्रोच जो है यूज करनी थी ताकि फिशरी सेक्टर में एक रिवोल्यूशन लाया जा सके। मेन फोकस था एम्प्लॉयमेंट जनरेशन पर, सीवीड और ऑर्नामेंटल फिश कल्टीवेशन पर। प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना के तहत फिश प्रोडक्शन को अगले 5 वर्षों में एडिशनल यानी 70 लाख टन और बढ़ाना है। फिशरीज का एक्सपोर्ट 1 लाख करोड़ का करना है 2024-25 तक। फार्मर्स की इनकम जो फिशरीज एरिया में है 2025 तक डबल करनी है। पोस्ट हार्वेस्ट लॉसेस जो इस समय 20-25% है फिशरीज में उसको 10% करना है, ये आपको याद रखना है। बजट और टाइम पीरियड क्या है, 20,050 करोड़ है 5 वर्षों के लिए, 2020-21 से 2024-25 के लिए, 26 के लिए नहीं सॉरी। अभी तक का हाईएस्ट एवर इन्वेस्टमेंट है फिशरीज सेक्टर में। तो ये दोनों आर्टिकल आप ध्यान से देख लीजिएगा। नेशनल कमीशन फॉर वुमेन इन्होंने लॉन्च किया है लीगल सर्विस क्लिनिक, किसके साथ मिलकर, D S L S A. D L S A मतलब Delhi state legal service authority.
नेशनल कमीशन फॉर वुमेन, इन्होंने Delhi state legal service authority के साथ मिलकर लीगल एड क्लिनिक लॉन्च किए हैं वुमेन्स के लिए। क्या होगा, जो वुमेन्स की ग्रीवेंसेज हैं उनको फ्री लीगल असिस्टेंट दिया जाएगा। नेशनल कमीशन फॉर वुमेन यह क्या कर रहा है, similar, similar legal service clinic जो है ओपन करने चाहते हैं अदर स्टेट कमीशन के साथ मिलकर अदर स्टेट्स में। नालसा जो है नेशनल लेवल पर काम कर ही रहा है, लेकिन नालसा क्या है, फ्री लीगल एड एडवाइस देने के लिए, मतलब वो, अ, जो पुअर सेक्टर होता है उस पर फोकस करता है नालसा। लेकिन जो हमारा नेशनल कमीशन फॉर वुमेन है वो सालसा के साथ मिलकर यानी स्टेट लीगल सर्विस अथॉरिटी के साथ मिलकर क्या करता है, कोशिश करता है कि महिलाओं को फ्री लीगल एड मिल सके, न्याय मिल सके, ग्रीवेंसेस उनकी सुनी जा सके। नेशनल कमीशन फॉर वुमेन्स ये एक स्टैचुरी बॉडी है जो कि 1992 में स्टैब्लिश की गई national commission for women act 1990 के द्वारा। तो नाइनटीन नब्बे में, 1990 में national commission for women act pass हुआ, उन्नीस सौ बानवे में ये स्थापित की गई। ये वुमेन एम्पावरमेंट के लिए काम करते हैं, उनकी महिलाओं की जो शिकायतें होती हैं, राष्ट्रीय महिला आयोग, रेखा के मेरे ख्याल से रेखा जी थी, अभी तक कौन होगा मुझे याद नहीं है क्योंकि मैं खुद ही Current Affairs नहीं पढ़ा रहा हूँ तो शायद मैं मिस कर गया हूँ। ये कई सारे काम हैं आपके। रेमेडियल लेजिस्लेटिव मेजर्स क्या होना चाहिए, ग्रीवेंस कैसे उनकी सॉल्व होनी चाहिए, गवर्नमेंट को एडवाइस करते हैं पॉलिसी मैटर पर, लेकिन ये सब रिकमेंडेशन जो है एडवाइजेबल है, जरूरी नहीं कि अब माना जाए। अच्छा ये देख लीजिए, दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल योजना, इसका रिव्यू किया जा रहा है। 2014-15 से लेकर अब तक 7 लाख कैंडिडेट को जॉब मिल चुकी है। 1.28 लाख कैंडिडेट्स क्या ट्रेनिंग के दौर में चल रहे हैं, मतलब बाकी सबने जॉब छोड़ दी है। दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल योजना पीरियोडिक रिव्यू किया जा रहा है। नीति आयोग ने क्या किया है, evaluation national rural livelihood mission का इवैल्यूएशन किया है, इंक्लूडिंग दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल योजना जो कि नेशनल रूरल लाइवलीहुड मिशन का एक पार्ट है। तो आपसे एग्जाम में पूछ सकते हैं दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल योजना क्या नेशनल रूरल लाइवलीहुड मिशन का पार्ट है? बिल्कुल है, कंपोनेंट है। अभी तक कोई भी रिकमेंडेशन नहीं आया है ग्रामीण कौशल योजना में चेंज करने के लिए। ये भी नहीं दिखाया गया है कि ग्रामीण कौशल योजना में जो रूरल यूथ है वो लेस इंटरेस्ट दिखा रहे हैं पिछले, अ, वर्ष की अपेक्षा में। नंबर ऑफ कैंडिडेट जो ट्रेन किए गए हैं दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल योजना के तहत 2020-21, 21-22 में, हालांकि ये इम्पैक्ट हुए हैं कोविड नाइन्टीन से ट्रेनिंग सेंटर पे, लेकिन कंसिडरेबल है कि ये जो है हाँ इतने तो आने चाहिए थे, भले ही कोविड नाइन्टीन चल रहा था लेकिन फिर भी अभी तक 32.22 लाख कैंडिडेट रजिस्टर किए जा चुके हैं ट्रेनिंग, और वर्तमान में 1.28 लाख कैंडिडेट जो है ट्रेनिंग कर रहे हैं, उनकी ट्रेनिंग चल रही है वेरियस स्टेजेस पे। मिनिस्ट्री ऑफ रूरल की स्कीम है दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल योजना, कौशल मिनिस्ट्री की स्कीम नहीं है, याद रखिएगा।
ये अंत्योदय दिवस 2014 को लॉन्च की गई थी नेशनल रूरल लाइवलीहुड मिशन के तहत। स्किल ट्रेनिंग इनिशिएटिव है दीनदयाल उपाध्याय राष्ट्रीय मतलब कि ग्रामीण कौशल योजना। ये देखिए 15 से 35 वर्ष के जो ग्रामीण इलाकों में पुअर फैमिली से उनके यूथ को कौशल प्रोवाइड करना, स्किलिंग करना उनकी, इसलिए ये लॉन्च की गई थी। पांचवी बिम्स्टेक समिट हुई है, देख लेते हैं प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने एड्रेस किया है, पार्टिसिपेट किया है पांचवी बिम्स्टेक समिट में, Bay of Bengal initiative for multi sectoral technical and economic cooperation summit को श्रीलंका द्वारा होस्ट किया गया, जो कि वर्तमान में बिम्स्टेक का चेयर भी है। ये पांचवी बिम्स्टेक चेयर हुई है जिसमें सारे सीनियर ऑफिसर्स ने पार्टिसिपेट किया है। प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने भी पार्टिसिपेट किया है। कोलंबो में हो रही थी। थीम क्या है पांचवी बिम्स्टेक समिट का? Towards a resilient region prosperous economy healthy probe. देखिए बिम्स्टेक चार्टर साइन किया गया, अडॉप्ट किया गया है, जो कि पांचवी बिम्स्टेक समिट का एक लैंडमार्क आउटकम है। प्रोग्रेस देखी गई है बिम्स्टेक कनेक्टिविटी एजेंडा में क्या प्रोग्रेस आई है। मास्टर प्लान जो है ट्रांसपोर्ट कनेक्टिविटी के लिए अडॉप्ट किया गया है ताकि इस रीजन में यानी बिम्स्टेक रीजन में क्या कनेक्टिविटी को इन्हांस किया जा सके। बिम्स्टेक क्या है? Bay of Bengal initiative for multi sectoral technical and economic cooperation. SAARC के बाद बिम्स्टेक का अस्तित्व उभर गया है और सार्क एक तरह से मरा हुआ पड़ा है। 6 जून उन्नीस सौ सत्तानवे को बिम्स्टेक की स्थापना हुई बैंकॉक डिक्लेरेशन के द्वारा, इतना याद रखिएगा। ढाका में बिम्स्टेक का हेडक्वार्टर है बांग्लादेश में। ऑब्जेक्टिव क्या है? रैपिड इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए, यानी इस रीजन में, इस सब रीजन में जितनी भी बिम्स्टेक के मेंबर कंट्रीज हैं, इंडिया, जापान, जापान बोल रहा हूँ मैं, म्यांमार, आपके बांग्लादेश, भूटान, नेपाल, श्रीलंका मेरे ख्याल से, ठीक है, तो ये सारी कंट्रीज हैं, इनके इस रीजन में डेवलपमेंट तेज़ी से बढ़ाना, इक्वलिटी और पार्टनरशिप को इनकरेज करना, ये है बिम्स्टेक का टारगेट। बाकी आप यहाँ पे देख लीजिए बिम्स्टेक के कुछ ज्वाइंट इनिशिएटिव चल रहे हैं जिसमें इंडिया म्यांमार जो है आपस में है कलादान मल्टी मॉडल प्रोजेक्ट में। एशियन ट्राइलेटरल हाईवे चल रहा है जिसमें इंडिया, थाईलैंड और म्यांमार हैं, ये बिम्स्टेक के सारे मेंबर हैं। बांग्लादेश, भूटान, इंडिया, नेपाल, ये देखिए सारी कंट्रीज का नाम आ गया। अब बांग्लादेश, भूटान, इंडिया, नेपाल, चार कंट्रीज हो गई। थाईलैंड, म्यांमार, पाँच छः कंट्रीज हो गई। अब बचा आपका श्रीलंका, वो भी पाकिस्तान इसमें है नहीं, ठीक है। तो इस तरह से आपकी ये सारी कंट्रीज बिम्स्टेक में आ जाती हैं, जो कि सीमलेस ट्रैवल के लिए, पैसेंजर के लिए, इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए काम करती हैं। तो ये आप देख लीजिएगा, श्रीलंका के पास इस समय चेयरमैनशिप है बिम्स्टेक की। ये सारी कंट्रीज हैं। ये कौन है? बांग्लादेश की हैं शेख हसीना जी, ये हैं भूटान के, और ये कहाँ हैं? ये आप देख लीजिए, हाँ ये श्रीलंका की, मतलब श्रीलंका ही होस्ट कर रहा है, और ये तो नेपाल के हो गए, ये मेरे को नहीं पता है, ये दोनों लोग नहीं पता है, और इनको आप जानते हैं प्राइम मिनिस्टर मोदी जी, ठीक है। तो बिम्स्टेक एक तरह से सिक्स मेंबर ऑफ कंट्रीज, और ये म्यांमार के हैं, सॉरी ये म्यांमार के हैं और ये थाईलैंड के हैं, पता हो गया ना सारे सारे, अब इतना हो गया। तो बिम्स्टेक की पांचवी बैठक हुई है श्रीलंका की चेयरमैनशिप में 1997 में। बिम्स्टेक की बैठक इरेगुलर रहती है काफ़ी, तो बहुत समय बाद ये बैठक हुई है। आई होप बिम्स्टेक चार्टर जो है अडॉप्ट किया गया, वो बात अलग है। आई स्टेम नेशनल पोर्टल पर क्या किया गया है, मतलब को लॉन्च किया। मतलब क्या है, आई स्टेप क्या है, पहले ये देख लीजिए। Indian science technology and engineering facilities map I STEM, इस पोर्टल पर मतलब सॉफ्टवेयर लॉन्च किया गया है। देख लीजिए यहाँ पर मतलब सॉफ्टवेयर, इसको लॉन्च किया गया है आई स्टेम पोर्टल पर। क्या करेगा, free of cost access provide करेगा एकेडमिक रिसर्चर्स का, यानी एकेडमिक रिसर्चर्स जो अपनी रिसर्च करते हैं वो आई स्टेम पोर्टल पर अपलोड कर, अप्लाई करते हैं या फिर अपलोड करते हैं, फिर मतलब सॉफ्टवेयर के द्वारा आप उसको एक्सेस कर सकते हैं। सॉफ्टवेयर मतलब क्या है, एक तरह का क्लाउड सर्वर है जो कि आई स्टेम को एक यूजर फ्रेंडली एक्सेस प्रोवाइड करेगा, पूरे देश से लोग जाके उन रिसर्चेस का फायदा उठा सकते हैं। तो मतलब क्या है, multi paradigm programming language numeric computing environment develop by MathWorks. तो ये एक प्रॉपर्टी है इसकी, मतलब मैथवर्क के द्वारा डेवलप की गई है, जहाँ पे मतलब सॉफ्टवेयर के माध्यम से आम आदमी आई स्टेम पर अवेलेबल जितनी भी रिसर्चेस हैं उनको एक्सेस कर सकता है। ठीक है, तो ये मतलब सॉफ्टवेयर ग्लोबली यूज़ किया जाता है इन सब कामों के लिए, जो कि इंडिया में भी यूज़ किया गया है। अब क्या पर्पज़ है, जो फ्री ऑफ कॉस्ट एक्सेस हो सके एकेडमिक रिसर्चेस का। नेशनल पोर्टल मतलब सॉफ्टवेयर जो नेशनल पोर्टल में ऐड कर दिया गया है, ये कई सारे स्टूडेंट्स, रिसर्चर्स और हमारे देश में आर एन डी को प्रमोट करने में हेल्प करेगा। तो मतलब सॉफ्टवेयर को आई स्टेम में रजिस्टर कर दिया गया है। 2020 में इंडियन साइंस कांग्रेस हुई थी, उसमें आई स्टेम पोर्टल बनाया गया था, जो कि नेशनल, नेशनल वेब पोर्टल है आर एन डी फैसिलिटीज़ को शेयर करने के लिए, यानी हमारे पास ये आर एन डी फैसिलिटीज़ हैं। ये आई स्टेम पोर्टल की वजह से ही आपको पता है कोविड की जो रिसर्चेस हैं इतनी जल्दी हो पाई, क्योंकि देश के किसी कोने में कोई भी रिसर्च होती थी कोविड की तो आई स्टेम पोर्टल पे आ जाता था और वो पूरे देश में पता चल जाता था। तो ये सब चीज़ें हैं। इसी समय मतलब पोर्टल तो अब ऐड हुआ लेकिन आई स्टेम की वजह से हो पाया। आई स्टेम इनिशिएटिव किसका है, जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के प्रिंसिपल साइंटिफिक एडवाइजर है उनका इनिशिएटिव है। P M S T I A C science technology and innovation advisory council की रिकमेंडेशन पर ये बना, बनाया गया था आई स्टेम पोर्टल। देखिए multi dimensional I STEM portal, इसको प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने जनवरी 2020 में लॉन्च किया था एक सौ सातवें इंडिया साइंस कांग्रेस के दौरान बेंगलुरु में। आई स्टेम का मतलब है India science technology and engineering facilities map, ये आई स्टेम है। मैप का मतलब क्या है, मैपिंग। इंडिया में साइंस टेक्नोलॉजी कहाँ पर हो रही है, इंजीनियरिंग, सब लोग अपना अपना एक तरह से टैगिंग कर देते हैं कि भाई मैं इस फील्ड में रिसर्च कर रहा हूँ, ये मेरे पास फैसिलिटी अवेलेबल है, आप ले सकते हो। कोविड में यही हुआ, किसी ने कुछ बनाया, किसी ने कुछ बनाया, आई स्टेम पे सब अवेलेबल था, गवर्नमेंट का सारा डाटा आ गया। तो ये था आपका आई स्टेम। नेशनल इनिशिएटिव है office of principal scientific adviser का। ठीक है, क्या करता है, लिंकिंग करता है रिसर्चर्स की और रिसोर्सेज की, ताकि देश के लोग जाकर आई स्टेम पोर्टल पर रिसर्चर्स को देख सकें और इनोवेशन को बढ़ावा मिल सके हमारे देश में। तो आई स्टेम पोर्टल मतलब सॉफ्टवेयर को ऐड कर दिया गया, फ्री ऑफ कॉस्ट एक्सेस मिल जाएगा लोगों को। अब इतना बस याद रखिएगा।
यूनियन मिनिस्टर डॉक्टर जितेंद्र सिंह, जिन्होंने कहा निदान जो केंद्र हैं ये स्टैब्लिश किए जाएंगे पांच गवर्नमेंट हॉस्पिटल में इन चार राज्यों के। तो कौन से चार राज्य हैं जहां के पांच गवर्नमेंट हॉस्पिटल में निदान केंद्र, निदान मतलब नेशनल इनहेरिटेड डिसऑर्डर एडमिनिस्ट्रेशन केंद्र, ये उम्मीद स्कीम के तहत स्थापित किया जा रहा है। डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी की स्कीम है उम्मीद, ठीक है। Under the initiative of Ummeed clinical training in areas में दी जाएगी। ये हॉस्पिटल जो ये areas genetics, cytogenetics, molecular genetics, इन फील्ड में ट्रेनिंग दी जाएगी उम्मीद के तहत। ये निदान केंद्रों की वजह से। निदान केंद्र में क्या, निदान का मतलब क्या है? निदान हिंदी में का मतलब होता है किसी समस्या का निपटान करना। वैसे निदान केंद्र का फुल फॉर्म देख लीजिए, नेशनल इनहेरिटेड डिसऑर्डर्स एडमिनिस्ट्रेशन केंद्र, ये निदान केंद्र है। ये क्या होंगे? निदान केंद्र रिस्पॉन्सिबल होंगे टेस्टिंग, जो ये जेनेटिक डिसऑर्डर हैं इनकी टेस्टिंग के लिए, न्यू बॉर्न जो बेबी है उनकी स्क्रीनिंग के लिए। प्रेग्नेंट मदर को कोई भी रिस्क होता है, निदान केंद्र इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी उनकी कि वो देखें कि प्रेग्नेंट मदर को कभी फ्यूचर में रिस्क ना हो। तेईस सितंबर को मिनिस्ट्री ऑफ साइंस टेक्नोलॉजी ने उम्मीद इनिशिएटिव लॉन्च किया था। उम्मीद का acronym unique method of management and treatment of inherited disorder, उम्मीद है रखिएगा। डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी का इनिशिएटिव है, निदान केंद्र उम्मीद के तहत स्थापित किए गए हैं, यानी कि ministry of science and technology के तहत ही निदान केंद्र काम, काम करते हैं, ठीक है। तो बायोटेक्नोलॉजी डिपार्टमेंट का इनिशिएटिव है उम्मीद, उसके तहत आते हैं निदान केंद्र जो कि स्थापित किए जा रहे हैं। तो ये हमारा एक अप्रैल का पी, आपका पीआईबी का वीडियो था। दो अप्रैल की शाम को नौ बजे अपलोड हो जाएगी। तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय एंड जय हिंद।